हेलो व्यूअर्स, मैं सुदर्शन, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल सुदर्शन वेल्थ एडवाइजर में। आज के इस वीडियो सेशन में हम डिस्कस करेंगे निफ्टी के आने वाले ट्रेंड के बारे में कि शायद क्या निफ्टी क्रैश हो जाएगा, आई मीन निफ्टी क्या 15000 लेवल तक गिरेगा या निफ्टी में न्यू हाई हमें देखने को मिलेगा। तो आइए देखते हैं हम चार्ट में। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो चार्ट है ये वन मंथ के टाइम फ्रेम पे हमें रखना है और थोड़ा हिस्टोरिकल व्यू हम देखेंगे कि पास्ट में क्या हुआ था निफ्टी में, जब कभी भी निफ्टी पीक पे था और एक bearish engulfing pattern, candlestick pattern अगर उसमें जब फॉर्म होता है तो निफ्टी में किस तरह की ट्रेंड हमें देखने को मिली। तो अब यहाँ पे देखते हैं, ये है 2000 का, आई मीन मार्च 2000 का ये मंथली कैंडल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं निफ्टी का एक अपवर्ड रैली जो आया था ऑलमोस्ट 98 से लेके 2000 तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बियरिश एंगल्फिंग कैंडल फॉर्मेशन हमें देखने को मिला और ये एक बेरिश कैंडल जो फॉर्म हुआ है बेरिश एंगल्फिंग कैंडल, उसके बाद अगर इमीडिएट कैंडल आप देखते हैं तो वो भी रेड कैंडल है इस केस में। अब देखना ऐसे है कि जब ये जो सेकंड कैंडल है जो एक बियरिश ट्रेंड कंफर्मेशन हमें यहाँ पे दिखाता है, तो करना क्या है कि इस कैंडल का लो मार्क करना है, ठीक है। जब इस कैंडल के लो को निफ्टी ब्रेक करता है तब आप देख सकते हैं एक अच्छा खासा फॉल हमें देखने को मिला। मैं फिर से रिपीट करूंगा, जब कभी भी एक अपवर्ड रैली आती है तो टॉप पे अगर जब बियरिश एंगल्फिंग कैंडल फॉर्म होता है मंथली टाइम फ्रेम पे, तो उसके बाद और एक मंथ हमें रुकना है, उस कैंडल को फॉर्म होने देना है और ये जो नेक्स्ट कैंडल रहेगा, नेक्स्ट मंथली कैंडल रहेगा, उसके लो को आपको मार्क करना है और वहां से आप लेवल देखिए। अब इस केस में हम देखेंगे जो लेवल था ऑलमोस्ट 1314 का था, तो यहां से आप देख सकते हैं जब भी ये लो को ब्रेक करेगा तो आप देखें निफ्टी में एक फॉल हमें देखने को मिला है और ये फॉल था ऑलमोस्ट 930 तक। तो 1300 से लेके अप्रॉक्सीमेटली 900 तक का फॉल, तो 400 पॉइंट का फॉल हमें देखने को मिला। परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 30% का फॉल हमें देखने को मिला 2000 में। उसके बाद हम देखते हैं सेम टॉप पे बियरिश एंगल्फिंग कभी फॉर्म हुआ क्या। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक अपवर्ड रैली हमें देखने को मिली। 2006 में एक बियरिश एंगल्फिंग कैंडल हमें देखने को मिला टॉप पे, बट अगर आप इमीडिएट नेक्स्ट मंथली कैंडल देखते हैं जून 2006 का, वो, वो जो कैंडल है उसका लो हम मार्क करेंगे तो इस लो को आप देख सकते हैं, इस लो को अगले 3-4 महीनों तक निफ्टी ने ब्रेक नहीं किया। तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये लो ब्रेक नहीं होता है अगले 3 टू 4 मंथ्स में, 3-4 महीनों में, तो आप समझ सकते हैं फिर निफ्टी में हमें फर्दर न्यू हाई देखने को मिला। तो आप देख सकते हैं जो बिग बेरिश कैंडल है उसका हाई ब्रेक करने के बाद आप देख सकते हैं अच्छी खासी रैली हमें देखने को मिली। अगर ये भी कैलकुलेट हम करें यहाँ पे आप देखें तो ये जो हाई था ऑलमोस्ट 3760 का था और वो ऑलमोस्ट 5900 तक गया। सो 3800 हम कंसिडर करेंगे, 3800 से लेके 5900 तक, तो ऑलमोस्ट, अ, 2100 पॉइंट की रैली। तो, अ, अगर हम काउंट करें तो 70% की रैली, अप्रॉक्सीमेटली एक 70% की रैली हमें देखने को मिली। अब उसके बाद फिर से देखिए एक रेड कैंडल पीक पे bearish engulfing candle monthly time frame पे। उसके बाद आप देखिए एक नेक्स्ट मंथ का कैंडल। अब आपको करना क्या है, ये बेरिश एनगल्फिंग कैंडल या नेक्स्ट मंथ का कैंडल, जिस किसी का भी लो सबसे, अ, लोएस्ट हो उसको हमें मार्क करना है। और जब कभी भी लो ब्रेक होता है तो आप देख सकते हैं हमें फॉल देखने को मिला। अब ये जो लो था यहाँ पे हम देखेंगे ये था 4460 का, तो अप्रॉक्सीमेटली मैं कंसिडर करूंगा 4500, कैलकुलेशन के लिए इजी हो जाए। सो 4500 कंसिडर करता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे एक बॉटम फॉर्मेशन हुआ तो ये है 2700। सो 4500 से लेके 2700 तक का फॉल हमें देखने को मिला। इसको हम काउंट करें तो ऑलमोस्ट एटीन, I mean अठारह सौ का फॉल हमें देखने को मिला। परसेंटेज वाइज अगर हम कैलकुलेट करें तो रफली मैं कह सकता हूँ कि ऑलमोस्ट, अ, मोर देन 10% का फॉल तो हमें देखने को मिला, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 20% का फॉल था, 15 टू 20% का फॉल। हम वहीं कंटिन्यू करते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अगेन बेरिश एनगल्फिंग कैंडल, ठीक है। उसके बाद ये जो मंथली नेक्स्ट कैंडल है इसका लो हमें प्लॉट करना है। जैसे ही ये कट करता है अब देखिए एक फॉल हमें देखने को मिला, ठीक है। अब ये फॉल देखते हैं यहाँ पे। अब ये जो लो था ये था 5174, तो हम रफली 5200 कंसिडर करेंगे। अब यहाँ पे जो फॉल हुआ ये 4600 तक का फॉल था। सो 5200 तक, अ, 5200 से लेके 4600 तक का फॉल ऑलमोस्ट, अ, 600 पॉइंट्स का फॉल, परसेंटेज ऑलमोस्ट 12%। उसके बाद देखिए एक फिर से रैली आई मार्केट में। अब यहाँ पे देखेंगे 2015, 2015 में फिर से देखिए आप जो हाई था वहाँ पे एक बेरिश एनगल्फिंग कैंडल फॉर्म हुआ। नेक्स्ट मंथ का लो हम प्लॉट करेंगे, इन दोनों में से जो लोएस्ट रहेगा वही हम प्लॉट करेंगे। तो ये था लोएस्ट। अब इसका प्राइस हम देखेंगे 8162, रफली हम इसको कंसिडर करेंगे 8200। वहाँ से फॉल हुआ ऑलमोस्ट 7000 तक। सो 8200 से लेके 7000 तक 1200 पॉइंट का फॉल, परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट 15% का फॉल हमें देखने को मिला। फिर से जो रैली आई, अब यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप इसको एक एनगल्फिंग कैंडल मानते हो, एक बेरिश एनगल्फिंग, तो आप देखिए ये एनगल्फिंग, उसके बाद इसका लो हम प्लॉट करेंगे, इसके लो को उसने निफ्टी ने कट किया ही नहीं, तो इसीलिए हमें एक फर्दर अप ट्रेंड कंटिन्यू देखने को मिला। अगर इसी को भी आप बेरिश एनगल्फिंग कहते हैं टॉप पे, तो उसके बाद जो एक कैंडल फॉर्म हुआ नेक्स्ट मंथ का, उसके लो को अगर आप प्लॉट करते हैं तो देखिए निफ्टी ने उसको कट किया ही नहीं, इसलिए अप ट्रेंड कंटिन्यू रहा। अब ये जो फॉल था ये था कोविड वाला फॉल, तो एनी सिनारियो अब market irrespective of market condition ये तो फॉल होना ही था, क्योंकि ग्लोबल सिनारियो लॉकडाउन्स के बने थे, ठीक है। तो इसको अगर हम स्किप करें तो आगे हम देखेंगे। अब यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो न्यू हाई बना था, ठीक है, ऑलमोस्ट नवंबर 21 में, तो एक बेरिश एनगल्फिंग कैंडल था। उसके बाद का जो नेक्स्ट कैंडल है उसको, उसका लोएस्ट हम मार्क करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं 16,400। अब 16,400 को जैसे ही कट किया निफ्टी ने तो ऑलमोस्ट 15,200 तक का फॉल हमें देखने को मिला। सो 16,400 से लेके 15,200 तक, तो ऑलमोस्ट 1,200 पॉइंट्स का फॉल हमें यहाँ पे देखने को मिला। परसेंटेज वाइज अगर आप फिर से कैलकुलेट करें तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है सेवन टू एट परसेंट का फॉल यहाँ पे हमें देखने को मिला। अब इंटरेस्टिंग बात ऐसी है कि अब दिसंबर मंथ की अगर आप कैंडल देखते हैं, दिसंबर 22 यानी कि जस्ट प्रीवियस मंथ, तो वो भी एक बियरिश एनगल्फिंग कैंडल है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि what will be the next upcoming trend, इसके बाद का पॉसिबल निफ्टी का मूव किस तरह से रहेगा। तो हमें क्या करना है, ये हो गया दिसंबर का कैंडल, जनवरी मंथ का कैंडल कंप्लीट होने तक हमें रुकना है। एक बार अगर जनवरी का कैंडल कंप्लीट हो तो दिसंबर कैंडल या जनवरी कैंडल, इन दोनों का लो हमें देखना है। जो कोई भी लोएस्ट पॉइंट हो वहाँ से हमें मार्क करके रखना है। और इन नियर फ्यूचर यानी कि फरवरी या मार्च अप्रैल में अगर ये लो ब्रेक करता है निफ्टी तो फर्दर हमें निफ्टी में फॉल देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से सेवन टू टेन परसेंट का फॉल प्रोबेबली हो सकता है। तो कंसिडरिंग 18,000, अभी 18,000 के आसपास मार्केट है, तो सेवन टू टेन परसेंट का अगर, अगर हम फॉल कंसिडर करते हैं यहाँ से, अगर मैं टेन परसेंट का भी कंसिडर करूँ तो 18,000 माइनस 1,800 तो 6,400 तक मार्केट फॉल हो सकता है, ऐसा मैं कंसिडर करूँगा। पास्ट हिस्ट्री, अगर पास्ट हिस्ट्री हम देखते हैं तो सेवन टू टेन परसेंट का फॉल यूजुअली हुआ है, तो ऑलमोस्ट 16,400 तक हम फॉल देख सकते हैं। और पास्ट में हमें 20% का भी फॉल देखने को मिला है, तो यहाँ से अगर 20% भी फॉल हो जाए तो वो आता है 15,000 तक। और यही मैंने यहाँ पे टाइटल में लिखा था कि Nifty possible target 50,000, सो 15,000 तक भी जा सकता है। बट वही अगर अपकमिंग मंथ्स में अगर निफ्टी ये दिसंबर या जनवरी का लो अगर ब्रेक करता नहीं, अगर निफ्टी ने दिसंबर या जनवरी का लो ब्रेक ना किया और इंस्टेड ये जो हाई है ऑलमोस्ट 18,900 का अप्रॉक्सीमेटली 18,900 का अगर हाई ब्रेक करता है instead of breaking the low low ना ब्रेक करते हुए अगर निफ्टी का अपकमिंग ट्रेंड ये हाई को ब्रेक करता है तो मुझे ऐसा लगता है कि फर्दर अपसाइड हमें देखने को मिलेगा। तो अपसाइड टारगेट क्या रह सकते हैं? तो उसको अपसाइड टारगेट कैलकुलेट करने के लिए अलग अलग तरीका है। तो यहाँ पे अगर मैं रफली बता दूँ तो इंडिया विक्स मेरे यहाँ पे वॉच लिस्ट में आप देख सकते हैं इंडिया विक्स वो है इंडिया वोलाटिलिटी इंडेक्स। तो वोलाटिलिटी इंडेक्स अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो रफली है वो 15 परसेंट। तो इसका मतलब क्या होता है कि इस साल में 2023 में, अभी हम वैसे भी फर्स्ट मंथ में है जनवरी में, तो इस साल में आइदर निफ्टी में 15 परसेंट का एक अपसाइड या 15 परसेंट का डाउनसाइड पॉसिबल है। तो जैसा हमने हिस्टोरिकल भी डिस्कस किया तो यहाँ से अगर 10 टू 15 परसेंट भी करेक्ट होता है तो जैसा मैंने लिखा 15,000 या 16,000 तक के हमें टारगेट्स डाउन साइड में देखने को मिल सकते हैं। वहीं अगर इनके लो को ब्रेक नहीं करता है, इंस्टेड हाई को ब्रेक करता है, तो फर्दर अपसाइड हमें 15 परसेंट तक के अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है निफ्टी में। तो 15 परसेंट अपसाइड तो क्या हो सकता है? अभी 18,000 अगर हम रेफरेंस वैल्यू कंसिडर करते हैं तो यहाँ से 10 टू 15 परसेंट तो वो हो जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड एंड अबाउ। तो यहाँ पे मैंने वो भी लिखा है कि पॉसिबली हम निफ्टी में ट्वेंटी थाउजेंड तक के भी टारगेट इस साल देख सकते हैं। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा कि फेब्रुवरी का कैंडल किस तरह से फॉर्म होता है, क्या वो दिसंबर जनवरी को ब्रेक करता है, ब्रेक करता है तो प्रोबेबली डाउन साइड हमें देखने को मिलेगा, या अगर फेब्रुवरी में हाई ब्रेक होता है तो हम फर्दर अपसाइड निफ्टी में देख सकते हैं और रफली अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड तक के टारगेट्स इस साल हमें निफ्टी में देखने को मिलेगा। इसी के साथ मैंने एक पास्ट में एक वीडियो अपना शेयर किया था, वो था Nifty trend for January expiry. तो ये भी आप वीडियो ज़रूर देखिए, ये भी एक इंटरेस्टिंग वीडियो है, चार्ट को समझने में आपको बहुत आसानी होगी। तो अगर आप अच्छे टेक्निकल एनालिस्ट बनना चाहते हैं तो इस तरह का एनालिसिस आप ज़रूर करें, बैक टेस्ट ज़रूर करें, उसके बाद कंक्लूड करें और ट्रेड अगर इनिशिएट करना है तो आप अपने स्टडी के हिसाब से या पर्सनल एडवाइज़र के हिसाब से आप अपना ट्रेड ले सकते हैं। Disclaimer मैं बताना चाहूँगा, मैं कोई SEBI registered advisor नहीं हूँ, ये वीडियो मैंने बस पोस्ट किया है just for an educational purpose. ठीक है, अगर आपको मेरा, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, उसको शेयर करें। Thank you.